हलो बच्चो कैसे आप लोग आज हम बात करेंगे सोलर सिस्टम या फिर सौर मंडल की तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले सूरे से सूरे को इंगलिश में सन कहते हैं यह एक तारा है और सौर मंडल में उर्जा का मुक्षि स्रोथ सूरे है सूर्य मुख्यता हाइडोजन और हीलियम गैसों के मिस्टरण से बना है इसको गैसों का या गर्म गैसों का गोला भी कहते है सोलर सिस्टम या फिर सौर मंडल में मुख्यता आठ ग्रह है चलिए एक-एक करके उनके बारे में देखते है सौर मंडल का सबसे पहला ग्रह है मर्कुरी इसको हिंदी में बुद्ध ग्रह भी कहते है यह सौर मंडल में सबसे छोटा और सूर के सबसे नजदीक ग्रह है दूसरा ग्रह है वीनस इसको हिंदी में शुक्र ग्रह भी कहते है यह सूरे से दूसरा ग्रह है आकार और द्रब्यमान में यह प्रत्वी के समान है इसलिए इसको प्रत्वी की बहन भी कहते हैं यह सौर मंडल का सबसे गर्म ग्रह है क्योंकि इस ग्रह पर कार्म डियोक्साइड की उपस्तिती के कारण यह गर्मी को अपनी तरफ खीशता है जीवन संभव है पानी की अधिक्ता के कारण इसको ब्लू प्लानेट या फि नीला ग्रे कहते हैं प्रत्वी का उपग्रे है चंद्रमा चंद्रमा प्रत्वी की चारों तरफ परिक्रमा करता है और यह प्रत्वी का प्राकृतिक उपग्रे है अगला ग्रह है मार्स, मार्स को हिंदी में मंगल ग्रह कहते हैं यह सौर मंडल में सूर से चौथे स्थान पर स्थित है मंगल ग्रह को लाल ग्रह भी कहते हैं और सौर मंडल में बुद्ध के बाद यह दूसरा सबसे छोटा ग्रह है सौर मंडल का अगला ग्रह है जिपीटर जिसको हिंदी में ब्रहस्पति ग्रह कहते हैं यह सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह है और सूरी से इसकी स्तिती पांचवे नमबर पर है सौर मंडल का अगला ग्रह है सैटन इसको हिंदी में कहते हैं शनी ग्रह शनी ग्रह सूर से छटे स्थान पर है और प्रहस्पति ग्रह के बाद सौर मंडल का सबसे बड़ा दूसरा ग्रह है चलिए बढ़ते हैं अगले ग्रह की दरब सौर मंडल का अगला ग्रह है यूरेनस यूरेनस को हिंदी में कहते हैं अरोड ग्रह सौर मंडल का ये सात्वा ग्रह है ये ब्यास के आधार पर तीसरा सबसे बड़ा और द्रब्यमान के आधार पर ये चौथा सबसे बड़ा ग्रह है सौर मंडल का अगला ग्रह है नैप्चून नैप्चून को हिंदी में कहते हैं वरूर ग्रह इस ग्रह की स्थिति सूर से आख्वे स्थान पर है यह सौर मंडल का सबसे ठंडा ग्रह है क्योंकि यह सूर से सबसे दूरी परिस्थित है